नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आज मैं बात करने जा रहा हूं लेखिका krishna sobti द्वारा लिखी गई पाठ, जिसका शीर्षक है miya nasiruddin. इस पाठ में कई पीढ़ियों से रोटियां बनाने का कार्य करने वाले miya nasiruddin के व्यक्तित्व और स्वभाव को शब्दों के माध्यम से चित्रित किया गया है। तो चलिए दोस्तों, शुरू से इस पाठ को समझने की कोशिश करते हैं। एक दिन लेखिका दोपहर में जामा मस्जिद के सामने बसे पुराने मटिया महल के गढ़ैया मोहल्ले से गुजर रही थी। वहां से निकलते समय उन्होंने एक साधारण सी दुकान पर ढेर सारा आटा गूंथते हुए देखकर सोचा कि शायद सेवइयों की तैयारी हो रही होगी, लेकिन पूछने पर पता चला कि वहां पर रोटियां बनाने वालों के मसीहा कहे जाने वाले और छप्पन प्रकार की रोटियां बनाने में माहिर miya nasiruddin नानबाई की दुकान थी। मियाँ अंदर ही चारपाई पर बैठकर बीड़ी पी रहे थे। उनके चेहरे पर गहरे अनुभव की झलक थी और आंखों में फुर्ती और चतुराई चमक रही थी। miya nasiruddin को रोटी बनाने के अपने खानदानी पेशे पर बहुत अभिमान था। जब लेखिका ने उनसे पूछा कि उन्होंने इतने प्रकार की रोटियां बनाने की कला को कहाँ सीखा, तो वे अपने बेपरवाही वाले खास अंदाज में उससे बताते हैं कि नानबाई का काम कई पुश्तों से उनके घर में चला आ रहा है और उन्होंने यह कार्य अपने पिता मियाँ बरकत शाही से सीखा और वही उनके गुरु थे। miya nasiruddin अपनी खानदानी शान का एहसास करते हुए उन्हें बताते हैं कि उनके वालिद मियाँ बरकत शाही गढ़ैया वाले नानबाई के नाम से मशहूर थे और उनके दादा साहिब मियाँ कलतन भी बहुत ऊंचे दर्जे के नानबाई थे। लेखिका के द्वारा miya nasiruddin से उन्हें उनके पिता या फिर दादा से मिली किसी सीख के विषय में पूछने पर वे बताते हैं कि सच्ची लगन और मेहनत से ही हुनर सीखा जाता है। जैसे पढ़ाई में अलीफ से शुरू होकर आगे बढ़ा जाता है, फिर कच्ची पक्की से होते हुए ऊंची कक्षाओं में पहुंचा जाता है। ठीक वैसे ही हुनर सीखने के लिए उससे जुड़े हुए छोटे-छोटे काम स्वयं करने पड़ते हैं। छोटे काम करके ही फिर बड़े कामों की तरफ बढ़ा जाता है। मियाँ अपनी बात स्पष्ट करते हुए कहते हैं कि उन्होंने भट्टी बनाने, भट्टी में आंच देने और बर्तन धोने तक के छोटे से छोटे काम अपने हाथ से करके रोटी बनाने की कला को सीखा था। वे आगे बताते हैं कि अपने पिता की इस दुकान पर भी वह सीधे आकर नहीं बैठे थे, बल्कि इसके लिए भी उन्होंने गली-गली सामान बेचने का अनुभव प्राप्त किया था, जिसके बाद ही उन्हें यह जिम्मेदारी मिली थी। लेखिका द्वारा अन्य नानबाइयों के विषय में पूछने पर miya nasiruddin उन्हें बताते हैं कि वहाँ अन्य नानबाई जरूर है, लेकिन खानदानी नहीं। अपने परिवार के इतिहास पर गौरवान्वित होकर वे उन्हें बताते हैं कि एक बार बादशाह सलामत ने उनके बुजुर्गों से कहा कि ऐसी चीज बनाओ जो ना तो आग से पके और ना ही पानी से बने।
फिर उन्होंने ऐसी चीज बनाई जिसे बादशाह ने खूब पसंद किया, लेकिन वे उसके विषय में नहीं बताते। अपने पूर्वजों की प्रशंसा करते हुए वे कहते हैं कि खानदानी नानबाई कुएं में भी रोटी पका सकता है। फिर लेखिका द्वारा इस कहावत की सच्चाई पर प्रश्न चिन्ह लगाने पर वे भड़क उठते हैं। जब लेखिका उनसे यह पूछती है कि उनके बुजुर्ग किस बादशाह के यहाँ काम करते थे, तो उसे सुनते ही उनका स्वर बदल जाता है। वे स्वयं बादशाह का नाम नहीं जानने के कारण इधर-उधर की बातें करने लगते हैं, लेकिन लेखिका द्वारा बार-बार पूछने पर वे अंत में तंग होकर बोलते हैं कि आपको कौन सा उस बादशाह के नाम चिट्ठी पत्री भेजनी है। यह कहकर वे लेखिका की बातों को टाल देते हैं। इसके बाद लेखिका से पीछा छुड़ाने के लिए miya nasiruddin बब्बन मियाँ को भट्टी सुलगाने का आदेश देते हैं। लेखिका ने उनके बारे में यह जानना चाहा तो वे कहते हैं कि वे उनके कारीगर हैं। लेखिका उनके बच्चों के विषय में जानना चाहती थी, लेकिन उनके चेहरे पर छुपे हुए गुस्से को देखने के बाद उन्होंने अपना विचार त्याग दिया और फिर उनके कारीगरों के विषय में बातें करने लगती है। miya nasiruddin उन्हें बताते हैं कि उन्हें दो रुपये मन आटे की और चार रुपये मन मैदे की मजदूरी देते हैं। लेखिका द्वारा रोटियों की किस्में जानने की इच्छा से पूछे गए सवाल पर वे बाकर खानी, शीरमाल, ताफ्तान और खमीरी इत्यादि रोटियों के नाम फटाफट गिनवा देते हैं। वे तुनकी रोटी की तारीफ करते हुए कहते हैं कि वह पापड़ से भी महीन होती है। लेकिन यह कहते कहते वे पिछले ज़माने की यादों में खो जाते हैं और कहते हैं कि पहले के ज़माने जैसा खाने पकाने का शौक़ अब किसे है। अब ना तो लोगों को वह शौक़ है और ना ही उन चीज़ों की कद्र। आज के ज़माने में तो भारी और मोटी तंदूरी रोटी का बोलबाला है, क्या बनाए और क्या खिलाए। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और शेयर करके आप हमारा आत्मविश्वास बढ़ा सकते हैं और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।